Hello friends, this is Nardev Badwal. Welcome back to my channel Narru's Auto Vlog. Finally दोस्तों आप लोगों के लिए लेके आया हूं टाटा Nexon facelift का बेस वेरिएंट यानी SMART+ वेरिएंट। इससे जुड़ी सारी जानकारी आपको यहां पे देने वाला हूं, बने रहिए मेरे साथ वीडियो के अंत तक। चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। सबसे पहले हम फ्रंट प्रोफाइल की बात करते हैं। फ्रंट प्रोफाइल में LED day time running light blink करता हुआ टर्न इंडिकेटर दिया गया है। जस्ट इसके नीचे बहुत ही शानदार हाउसिंग में इस वेरिएंट में दिया गया है LED headlamp unit. Projector headlamp नहीं मिलता है। जस्ट इसके नीचे आपको फॉग लैम्प भी नहीं मिलता है, एज एन एसेसरी के तौर पे इंस्टॉल करवा सकते हैं। और यहाँ पे एयर वेंट दिया गया है और फ्रंट ग्रिल बहुत ही स्लीक डिजाइन में पियानो ब्लैक फिनिश में दिया गया है। बीच में टाटा का लोगो जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो, जो कि सभी वेरिएंट में आपको स्टैंडर्ड देखने को मिलता है। और वहीं जस्ट इसके नीचे बॉडी क्लैडिंग के रूप में ब्लैक पार्ट दिया गया है नंबर प्लेट की जगह, और कुछ इस तरह का टेक्सचर आपको देखने को मिलता है। और front parking camera, front parking sensor इस वेरिएंट में आपको नहीं दिया गया है। चलिए अब बात करते हैं साइड प्रोफाइल की। तो कुछ इस तरह रहने वाली ओवरऑल बेस वेरिएंट यानी SMART+ वेरिएंट का साइड प्रोफाइल। और इस वेरिएंट में आपको प्रोवाइड किया गया है 16 इंच के स्टील व्हील और व्हील साइज है 195/60 R16। चारों ओर बॉडी क्लैडिंग दिया गया है जो कि इसके एसयूवी स्टांस को बढ़ा देते हैं। ORVM आपको यहाँ पे इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल दिया गया है एलईडी टोन इंडिकेटर के कॉम्बिनेशन में पियानो ब्लैक फिनिश में। फोल्डेबल का ऑप्शन इस वेरिएंट में आपको नहीं मिलता है। फ्रंट में आपको नॉर्मल वाइपर दिया गया है और यहाँ पे रूफ रेल भी आपको प्रोवाइड नहीं किया गया है, एज एन एसेसरी के तौर पे इंस्टॉल करवा सकते हैं। और बी पिलर, सी पिलर पूरी तरह यहाँ पे बॉडी कलर में ही दिया गया है। और यहाँ पे बॉटम लाइन आपको ब्लैक फिनिश में दिया गया है, पहले यहाँ पे सेरेमिक लाइन हुआ करता था। और ग्रैब हैंडल भी आपको यहाँ पे ब्लैक कलर में ही अवेलेबल कराया गया है। और सिंगल टोन में डोर मोल्डिंग दिया गया है प्रोटेक्शन के लिए, जो कि आप यहाँ पे क्लियरली देख पा रहे हो। और वहीं इसका रियर प्रोफाइल यहाँ से चेकआउट कीजिएगा, काफ़ी शानदार, अमेजिंग। और एक बार नज़दीक से दिखा देता हूँ, इस वेरिएंट में भी आपको शार्क फिन एंटीना दिया गया है SMART+ वेरिएंट में। और यहाँ पे ड्यूल टोन इंटीग्रेटेड स्पॉइलर दिया गया है। रियर वाइपर आपको इस वेरिएंट में नहीं मिलते हैं और डिफॉगर भी नहीं मिलते हैं दोस्तों। LED tail lamp unit provide किया गया है जो कि जलते हुए कुछ इस तरह दिखता है, लेकिन बीच वाला पार्ट यहाँ पे कनेक्टेड नहीं दिया गया है, रिफ्लेक्टर का काम करता है। और यहाँ पे दिया गया टाटा का logo, high mounted stop lamp centre में दिया गया है। हॉरिजॉन्टली नेक्सॉन की ब्रांडिंग दोनों और बहुत ही शानदार हाउसिंग में रिफ्लेक्टर्स दिए गए हैं। रिवर्स पार्किंग लाइट आपको लेफ्ट साइड जलता हुआ दिया गया है। Dual tone rear bumper, reverse parking sensor और ब्लैक कलर का स्किड प्लेट आपको दिया गया है। इंटीरियर की अगर हम बात करें तो यहाँ पे फ्लिप की आपको दिया गया है, जिसमें लॉक, अनलॉक और बूट ओपनर, हेडलैम्प लेवलर का बटन दिया गया है। ओपन करते हैं इसके फ्रंट डोर को और यहाँ पे आप देख पा रहे हो ऑल ब्लैक थीम दिया गया है, पावर विंडो के कंट्रोल दिया गया है और यहाँ पे लेदर टच आपको नहीं मिलते हैं। कुछ इस तरह ORVM के कंट्रोल इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल दिया गया है, फोल्डेबल इस वेरिएंट में नहीं आते हैं।
इस वेरिएंट में आपको प्रोवाइड किया गया है केवल फोर स्पीकर, ट्विटर आपको इस वेरिएंट में नहीं मिलते हैं। डैशबोर्ड लेआउट चेकआउट कीजिएगा जिससे आपको एक बेटर आइडिया मिल सके। ऑल ब्लैक थीम आपको यहाँ पे डैशबोर्ड लेआउट पे मिल जाता है, जैसे कि आप यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं। इल्यूमिनेटेड होता हुआ की होल दिया गया है जो कि नाइट के समय में काफ़ी हेल्पफुल रहने वाली है। फैब्रिक अपहोल्स्ट्री दिया गया है ब्लैक कलर में, काफ़ी कंफर्टेबल सीट, हाइट एडजस्टेबल का यहाँ पे ऑप्शन नहीं दिया गया है। कुछ इस तरह का insert, six airbag standard, height adjustable headrest दिया गया है। सेंटर कंसोल में आपको आर्म रेस्ट इस वेरिएंट में नहीं मिलते हैं। और, और यहाँ पे दिया गया है स्टोरेजेस कुछ इस तरह, टू cup holder, hand brake, three drive modes आपको दिया गया है, eco city and sports mode. First time Tata Nexon में फाइव स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन जो कि बेस वेरिएंट में आपको मिलते हैं। उसके आगे ट्वेल्व का charger, manual climate control, push start stop button नहीं दिया गया। कुछ इस तरह का आपको ऑल ब्लैक यहाँ पे दिया गया है। कुछ इस तरह का डैशबोर्ड लेआउट, स्लीक डिजाइन में एसी वेंट, इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर इससे पहले वाले जनरेशन में जो दिया गया था डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, वो इस वेरिएंट में आपको प्रोवाइड किया गया है। सारी इन्फॉर्मेशन डिजिटली मिल जाती है आपको, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो। Two spoke tiltable multifunction steering wheel दिया गया है, जिसके left side audio mounted control, phone calls का बटन, बीच में इल्यूमिनेटेड होता हुआ टाटा का लोगो, राइट साइड कोई भी बटन आपको नहीं मिलते हैं। सेंटर में सेवन इंच का floating touch screen infotainment system provide किया गया है, जो कि सपोर्ट करता है Apple CarPlay, Android Auto, Bluetooth connectivity, navigation, radio FM, aux and USB को, जो कि हरमन का है दोस्तों। फोर स्पीकर के साथ आता है और यहाँ पे काफ़ी अच्छी खासी जो कि आपको इससे पहले वाले जनरेशन में आता है वही यहाँ पे प्रोवाइड किया गया है इस वेरिएंट में। लार्ज ग्लोब बॉक्स आपको मिल जाते हैं जिसमें आपको काफ़ी सारे स्टोरेजेस देखने को मिलता है। कुछ इस तरह कार्बन फाइबर डैशबोर्ड और को passenger side vanity mirror, normal IRVM provide किया गया है कुछ इस तरह, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो, जिसे आप पकड़ के एडजस्ट कर सकते हैं। इसमें आपको नोब भी नहीं दिया गया है। सेंटर में आपको एलईडी कैबिन लाइट दिया गया है और यहाँ पे पैसेंजर साइड जो एयरबैग है डीएक्टिवेट भी कर सकते हैं। ड्राइवर साइड आपको टिकट होल्डर दिया गया है और एयरबैग आपको सिक्स दिया गया है स्टैंडर्ड, जो कि सभी पिलर्स पे आपको देखने को मिलेगा। चलिए अब बात करते हैं रियर कैबिन कंफर्ट की। ओपन कर लेते हैं इसके रियर डोर को। All black theme front door की तरह ही पावर विंडो के कंट्रोल दिया गया है। डोर लॉक पे भी ब्लैक फिनिश, नीचे वन लीटर का बोर्ड होल्डर, थोड़ी सी जगह और रियर कैबिन कंफर्ट काफी अच्छी खासी है दोस्तों। हाइट एडजस्टेबल हेडरेस्ट दिया गया, लेकिन पार्सल ट्रे इस वेरिएंट में आपको नहीं दिया गया, आर्मरेस्ट भी नहीं दिया। चलिए अंदर बैठते हैं, बात करते हैं बाकी फीचर्स की। यहाँ पे रियर एसी वेंट आपको इस वेरिएंट में नहीं मिलता है। फ्रंट डैशबोर्ड लेआउट आप चेकआउट कीजिएगा जिससे आपको एक बेटर आइडिया मिल सके। चारों ओर कोलैप्सिबल ग्रैब हैंडल दिया गया है, ड्राइवर सीट को छोड़कर कोट हुक भी दिया गया है यहाँ पे। लेग रूम, हेड रूम काफी डिसेंट मिल जाते हैं, जिसके लिए बिग थम्स अप। चलिए अब बात करते हैं बूट स्पेस की। तो यहाँ पे आपको दिया गया है कुछ इस तरह का ह्यूज बूट स्पेस, 382 लीटर का बूट स्पेस।
और टू कोटुक left side and two coat hook right side दिया गया है। बूट लैम्प आपको यहाँ पे नहीं मिलता है। फ्लैट फोल्ड रियर सीट दिया गया है, इंक्रीज कर सकते हैं आप यहाँ पे बूट स्पेस को। और इसके अलावा स्पेयर व्हील दिया गया जस्ट इसके अंडरनीथ टूल किट के साथ। बूट गेट के इनर साइड आपको ग्रैब हैंडल दिया गया, ग्रैब करके कुछ इस तरह सेट कर सकते हैं। जहां तक इंजन स्पेसिफिकेशन की बात करें तो प्रोवाइड किया गया है B S six second stage R D and E twenty compliant one point two litre three cylinder turbocharge petrol engine. Power performance की बात करें तो वन ट्वेंटी पी एस की पावर एंड 170 एन एम का पीक टॉर्क जनरेट करता है। ट्रांसमिशन इस वेरिएंट में आपको मिलते हैं five speed manual transmission. Company claim करती है seventeen point four four K M P L की माइलेज। जहां तक सेफ्टी फीचर्स की बात करें तो टाटा नेक्सॉन को global N C A P crash test में पूरे फाइव स्टार की रेटिंग मिली है, जिससे ये बन चुकी है इंडिया की सबसे सेफेस्ट कॉम्पैक्ट एसयूवी। इस वेरिएंट में प्रोवाइड किया गया है six airbag, ABS VGBD, reverse parking sensors, seat belt reminder, driver side and co passenger side, three point seat belt ELR system, centre locking, ISOFIX child seat anchorage, pretensioner and force limiter seat belt, engine immobilizer, front impact beam, side impact beam, anti-theft device, speed alert system, speed sensing auto door lock, impact sensing auto door unlock, electronic stability control, hill assist, brake assist, rollover mitigation, engine checking warning, door ajar warning, crash sensors जैसे प्रीमियम सेफ्टी फीचर्स अवेलेबल कराए गए हैं। ये थी दोस्तों Tata Nexon smart plus variant की कंप्लीट वॉक राउंड रिव्यू। आपको कैसी लगी नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं।
और एक लाइक तो बनता है। चैनल को सब्सक्राइब के बगैर बिल्कुल मत जाइएगा, क्योंकि मैं अपने चैनल पे रोजाना ही ऑटोमोबाइल सेक्टर से जुड़ी news, reviews, test drive, walk rounds, comparison, accessories आपसे साझा करता रहता हूं। तो चलिए दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए thank you, धन्यवाद, जय हिंद।